नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अशोक वर्मा, आप देख रहे हैं TV20 NEWS। देश और प्रदेश की खबरें देखने के लिए बने रहिए हमारे साथ। शुरू करते हैं खबरों का सिलसिला।
इस खबर के प्रायोजक हैं Purvanchal machinery agencies, Verma tower, Narauli, Tanishq के शोरूम के नीचे, AZAMGARH, जिसके प्रोपराइटर हैं अशोक कुमार वर्मा और मोबाइल नंबर है चौरानवे पंद्रह बीस सतहत्तर अट्ठाईस। यहाँ आपको मिलेगा प्लाईवुड, शटरिंग प्लाई, सनमाइका, दरवाजा, डोर स्क्रीन, हार्डवेयर, जेनसेट और मशीनरी पार्ट्स। तो देर फिर किस बात की, एक बार सेवा का मौका अवश्य दें। बता दें कि देश में हो रहे आईपीएल में भोजपुरी कमेंट्री को जहां लोग खूब सराहना कर रहे हैं, वहीं क्षेत्र से लेकर जनपद स्तर तक के क्रिकेट में भोजपुरी कमेंट्री का परचम लहराने वाले क्षेत्र के युवा कमेंटेटर संजय मिश्रा उर्फ भालू ने 20 वर्ष पहले ही लोगों के दिलों में भोजपुरी कमेंट्री के जरिए अपनी छाप छोड़ दी थी। टीवी पर आईपीएल देख रहे युवाओं का कहना है कि जो आज कमेंट्री आईपीएल में देखने को मिल रही है, वह क्षेत्र के युवा कमेंटेटर संजय मिश्रा और भालू ने क्रिकेट के सभी विधाओं में होने वाले क्रिकेट टूर्नामेंटों में लगातार सुनाया करते थे, जिसकी लोग जमकर तारीफ कर रहे थे। इसी भोजपुरी कमेंट्री के बदौलत संजय मिश्रा उर्फ भालू की एक पहचान बन गई और धीरे धीरे लोग उन्हें बड़े टूर्नामेंट में बतौर कमेंटेटर के रूप में बुलाने लगे। भोजपुरी कमेंट्री के जरिए संजय मिश्रा उर्फ भालू ने खूब का नाम कमाया। आज भी उनके भोजपुरी कमेंट्री के काफ़ी श्रोता उन्हें याद करते हैं। आइए सुनाते हैं कि संजय मिश्रा उर्फ भालू ने क्या कुछ कहा।
देखा ऐसा है ना, आज रवि किशन जी ओके अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे आईपीएल में बोलना, एकरे कहते हैं रवि किशन जी के बहुत बहुत धन्यवाद। कम से कम अपने देसी माटी के पहचान अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे हो गई, ये बहुत अच्छा लगल। हम तो 20 साल पहले से जब यह क्षेत्र में लोकल क्रिकेट हुए तो लोग हमसे कहें कि का भैया भोजपुरी बोलत हुआ, लेकिन भोजपुरी जब हम बोली तो गांव का लगभग लगभग 80% जनता आए कि ओके समझे और सुने और बहुत आनंद आवे और बहुत सपोर्ट मिले और अच्छा लगे कि कम से कम अपने माटी के भाषा में हम अंग्रेजी खेल के बखान हिंदी और भोजपुरी में कह देते हैं।
कब से आपने भोजपुरी में कमेंट्री करना स्टार्ट किया इसके बारे में?
लगभग लगभग हमको हमें लगभग लगभग 20 साल से ऊपर हो गए हुई और ये हमारा अपन निजी मामला रहे कि हम कभी हिंदी में कमेंट्री करब पसंद ना करी।
तो कैसे मतलब कैसे आपने बोलना स्टार्ट किया, कहाँ मतलब ऐसा कि कई लोग भोजपुरी बोलने में शर्माते हैं, बड़े बड़े जैसे एक बड़ा टूर्नामेंट था, हजारों की संख्या में लोग रहते हैं, तो वहाँ कहाँ से आपने मतलब करना?
देखा ऐसा है कि पटेल मेमोरियल इंटर कॉलेज पे यहाँ बड़ा आयोजन हुए, अच्छे अच्छे हमारे अतरौलिया में भी क्रिकेटर रहे जो उनके कानपुर से दिल्ली तक का खिलाड़ी यहाँ बुलावल जाए। तो पटेल पे बहुत बड़ा लेदर के टूर्नामेंट हो, अम्बेडकर नगर, जौनपुर, फैजाबाद तमाम टीम आवे। तो जब वो टीम आवे तो वहाँ जौन आयोजक करता रहे, तमाम आजकल मतलब राजनीतिक दल से भी लोग जुड़ गए हुए नाते थोड़ा सा नाम अथवा करती, वो लोग हमसे कहें कि भालू मिश्रा कमेंट्री तो बोला। तो जब हम कमेंट्री बोली तो सबसे ज़्यादा हमें फैजाबाद वाले जो दिल्ली और कानपुर वाले कहें भैया बहुत मज़ा आया, लगे कि कोई हमारे अंदर ताकत स्टेमिना भरत है। तो कहीं ना कहीं से उनका प्रोत्साहन मिलल। और एक घटना हमारे साथ ही घटल रहल, कोलसा यहाँ से बूढ़नपुर एक बाजार है कोलसा, ओकर नाम है गांधी शताब्दी स्नातकोत्तर महाविद्यालय है। एक बार वहाँ बड़ा टूर्नामेंट होता रहा, काफ़ी भीड़ रहल और हम वहाँ भोजपुरी में कमेंट्री करता हली। वहाँ एक हमारे अच्छे गुरुजी जौन ज्ञान स्वरूप लाल श्रीवास्तव अब नहीं है और एक राम सेवक पांडे जी निकल के ही ना तो हम भोजपुरी में बोलत आली, तो न देखली तो थोड़ी देर के लिए हम हड़बड़ा गेली कि हम भोजपुरी बोलत ही और गुरु जी आ गई न। तो हम माइक एक जनी वही बगले में रहने कमेंट, उनसे कहली भैया ला तू तनी बोला, तो हमें बोलो उन्हें कहना काहे माइक दे दला, तो हम कहे गुरु जी आप लोग आ गए, तो हम तब थोड़ा शर्मैली कि मतलब बुरा लगा। तो फिर ओकरे बाद <laughs> कहना बेटा अपने माटी के खुशबू तू बोलत आला, हम क्रिकेट देखे ना तुम्हें सुनाया लाली। तो उन लोगों को प्रोत्साहन थोड़ा मिलल कि जब हिंदी जगत के इतने बड़े प्रवक्ता हमरे चीज़ के पसंद के ना तो हमें बल मिलल। तब से हम लगातार भोजपुरी के बहुत महत्व दहली।
जैसा आप बता रहे थे कि पूर्वांचल क्षेत्र में तो भोजपुरी पसंद की जा रही थी, और जो क्षेत्र से लोग आ रहे थे, क्या हर वक्त आपको भोजपुरी सब पसंद करते थे कि उसमें भी कभी कभी विवाद होता था या ऐसा कुछ?
देखा जौन फरनवा खिलाड़ी होने, मतलब फरनवा मतलब जौन विदेशी कहल जाला, जौने के हम अपनी भाषा में फरनवा कहिला, वो आवे तो वो भाई चूंकि अंग्रेजी में खड़ी भाषा में रहल है तो उन्हें समझी में ना आवे। जब हम कहीं मल्ला लमकौआ छक्का तो कहीं लमकौआ का हम।